पूर्फ मंत्री और कॉंग्रिस के वरिष्ट निता जीयस बाली ने हिमाचल विधनसभा परिसर में हुए हंगामे को लेकर सत्पक्ष और वेपक्ष को सलाहा दी है कि आपस में बैठ कर मामले को सुलजाए और एक प्रतरिधी मंडल राजभवन में जाकर राज़ेपाल से मु मुझे बाली ने कहा कि राज़ेपाल को हिमाचल विधनसभा अध्यक्ष के चैंबर और फिर निवास तक सुरक्षित पहुँचाने का काम सरकार का है यहां कहीं न कहीं कानून व्यवस्था फेल हुई है नेता प्रतिपक्ष मुकेश अगनी होतरी सहित कॉंग्रिस के पांच विधाईकों पर FIR को लेकर उन्होंने कहा कि राश्टर दोख का मुकदमा इस मामले में नहीं बनता है एक रेपूटेशन पूरे हिंदोस्तान में कि हम शांती पर यह लोग है और जहां तक राजय पाल महा महिम की बात है राजय पाल साब का कंसिचुशन पोजिशन है उनको उनके सम्मान में कोई कमी ना हो उनको कोई ठेस ना पहुँचे इसलिए कॉंग्रस पार्टी की तरफ से भी हम लोग भी जो भी हुआ है इसको खेद परकट करते हैं और यह जो सरकार है इसको भी खेद परकट करना चाहिए क्योंकि राजय पाल साब को अंदर ले जाना स्पीकर चेंबर तक यह काम सतापक्ष का है सरकार का है शुरक्षित लेकर जाना सुरक्षित लेकर करके आना और उनकी विदाई दे करके उनको उनके निवासतान तक पंचाना यह किनून मवस्ता और इंटेलिजेंस यह इसका मतलब कहीं न कहीं इनका फेलियर हुआ है और क्या हुआ कौन लोग उसमें शामिर थे मगर एक बात मुझे समय नहीं आती कि राश्टर दुरो का मकदमा नहीं बनता है जो दफे लगाए गए है वो पतनी कि जो भी अपनी वाज निकालता है उसको आप ऐसा दफा लगा देते हो कि जातों आप चुप रहे हैं अगर बोलने तो आप राश्टर दुरो ही हैं यह बात ठीक नहीं है और तुरंत माननिय मुक्य मंतरी जो हैं उनको इंट्रवेन करना चाहिए स्पीकर को करना चाहिए और यह बैठ करके सतापक्स और पक्स के बीच में बात्चित करें और दोनों पार्टियां जाकर के खेद पर कट करें माननिय राजया पाल साथ के साथ कि जो हुआ है उसके लिए हम खेद परकट करते हैं यह चीज रपीट नहीं होना चाहिए तो मेरा मानना यह है कि दोनों को कटे हो करके आप सुम्हें पहले सहमती मिनाएं और फिर राजय पार साव के पास जाएं एक डेपूटिशन में और उनके साथ जाकरके अपनी बाचित को उनके खेद परकट करके उनको तसलिद राएं कि यहां पर यह कैसी एकतम हो गया जाए कि बाईचांस हो गया पर यह चीज लोग की नेचर में ऐसी चीज नहीं है